नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 10.1। तो चलिए इसका पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पर हमें फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है। फिल इन द ब्लैंक्स में हमें दिया गया है, पहला जो क्वेश्चन है वो हमें दिया गया है the centre of a circle lies in dash of the circle. यानी कि जो सेंटर ऑफ सर्कल है वो कहाँ पर लाई करता है एक सर्कल के। अब मान लीजिए यहाँ पर एक सर्कल है तो सेंटर यहाँ बीच में होगा, यानी कि वो एक्सटीरियर पे करेगा या इंटीरियर पे, तो इसका आंसर होगा इंटीरियर, क्योंकि उसके अंदर लाई करता है सेंटर में। दूसरा है हमारे पास a point whose distance from the centre of a circle is greater than its radius lies in dash of the circle. अब यहाँ पर ये कहता है कि कोई एक पॉइंट है जिसका डिस्टेंस सेंटर से, यानी कि इस सर्कल के सेंटर से रेडियस से ज़्यादा है, यानी कि रेडियस तो यहाँ तक हो गई, यानी कि इस बाउंड्री तक, अगर इससे ज़्यादा कोई पॉइंट यहाँ पर है तो ये बात कर रहा है कि इस पॉइंट की, मान लीजिए पॉइंट पी है, तो ये कहाँ पर होगा, तो ये बाहर होगा, एक्सटीरियर ऑफ द सर्कल पे होगा, तो इसका आंसर होगा ये। The longest chord of a circle is a dash of the circle. अब कॉर्ड क्या होती है, जो सर्कल के दोनों साइड को इस तरह से जोड़ दे। अब लॉन्गेस्ट कॉर्ड कौन सी होगी, जो उसके सेंटर से होकर जाएगी, और जो सेंटर से होकर दोनों साइड पे जुड़ेगी इसको हम बोलते हैं डायमीटर। तो ये क्या होगी, longest chord of a circle जो होती है, इसका आंसर रहेगा वो होती है डायमीटर ऑफ द सर्कल, तो इसका आंसर रहेगा diameter. An arc is a dash when its ends are the ends of a diameter. अब ये कहता है कि जैसे ये आर्क है तो अगर इसके एंड जो है ये डायमीटर पे हो तो इसको हम क्या बोलेंगे, जैसे ये डायमीटर है और ये आर्क है तो इसको हम क्या बोलते हैं, सेमी सर्कल। तो ये क्या होगा, यहाँ पर आंसर होगा इसका, ये होगा हमारे पास सेमी सर्कल, इसको बोलेंगे। इतना क्लियर है। उसके बाद segment of a circle is the region between an arc and dash of a circle. तो सेगमेंट क्या होता है, मान लीजिए आप क्या करें, इस तरह से एक कॉर्ड बना दें, तो कॉर्ड और आर्क के बीच में ये क्या है हमारे पास, ये है कॉर्ड और ये क्या है हमारे पास, ये है आर्क। तो आर्क और कॉर्ड के बीच में जो है सेगमेंट होता है। तो यहाँ पर आर्क तो दी है, तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगी, कॉर्ड आ जाएगी। सेगमेंट क्या होगा, इन दोनों के बीच में होगा, यानी कि यहाँ पर आएगा कॉर्ड। उसके बाद ये circle divides the plane on which it lies in, कितने पार्ट में उसको डिवाइड करता है, तीन पार्ट में करता है। कैसे, मान लीजिए कोई एक प्लेन है इस तरह से और यहाँ पर सर, सर्कल है इस तरह से, तो एक तो इसका इंटीरियर पार्ट हो गया सर्कल का, एक इसका एक्सटीरियर पार्ट हो गया, और एक ये जो बाउंड्री है जिस बाउंड्री पर है, तो ये तीन जो पार्ट में इस प्लेन को डिवाइड करता है। इसका मतलब ये है इंटीरियर, एक्सटीरियर और ये बाउंड्री हो गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हमें यहाँ पर ट्रू और फॉल्स को लिखना है और रीज़न बताना है। पहला, line segment joining the centre to any point on the circle is a radius of the circle. ये कहता है कि कोई सर्कल है, सेंटर को, यानी कि कोई लाइन सेगमेंट है जो सेंटर को ज्वाइन कर रहा है, जैसे मान लीजिए ये हो गया या यहाँ से हो गया या यहाँ से हो गया, ये सारे क्या होते हैं, रेडियस ऑफ द सर्कल होते हैं। तो ये बिल्कुल ट्रू है। जैसे कि हमने देखा कोई भी लाइन सेगमेंट इस तरह से सेंटर को ज्वाइन करेगा तो वो रेडियस होगी। A circle has only finite number of equal chords. अब ऐसा नहीं होता, कोड हमने जान लिया क्या होता है, यानी कि इस तरह से। तो ये क्या फाइनाइट नंबर होती है? नहीं, आप सर्कल के ऊपर अगर आप देखें इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होते हैं दोनों तरफ, कितने भी कोड आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये रह जाएगा हमारा false. If a circle is divided into three equal arcs, उसको हम मेजर आर्क बोलेंगे ईच आर्क को? नहीं। अगर मान लीजिए कोई सर्कल है उसको हम तीन इक्वल आर्क में डिवाइड कर देते हैं, जैसे एक ये हो गई, एक ये, दूसरी ये, तीसरी ये, बाहर की तरफ, तो ये इक्वल आर्क होंगी। मेजर आर्क नहीं बोलेंगे इनको, क्योंकि इक्वल हैं तो इनको हम बोलेंगे इक्वल आर्क। तो इसलिए ये जो थर्ड होगा हमारे पास ये भी फॉल्स होगा, मेजर आर्क नहीं होगी, इक्वल आर्क होगी। नेक्स्ट ले लेते हैं, a chord of a circle which is twice as long as its radius is a diameter of the circle. अगर रेडियस का दुगना हो, यानी कि डायमीटर क्या होता है, रेडियस का दुगना तो होता है, तो वो डायमीटर कहलाता है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल ट्रू रहेगा, हमें पता है। Sector is a the region between the chord and its corresponding arc. अब हमने क्या पढ़ा था, वो सेगमेंट होता है जो कोरस्पॉन्डिंग कॉर्ड और जो आर्क होती है, कॉर्ड और आर्क के बीच का सेगमेंट होता है, सेक्टर नहीं होता, तो इसलिए फॉल्स हो गया। A circle is a plane figure. क्या सर्कल प्लेन फिगर है? तो बिल्कुल, जैसे यहाँ पर हम बना रहे हैं ये प्लेन ही फिगर तो है, यानी कि एक पेज के ऊपर तो बना रहे हैं, प्लेन थ्री डी तो है नहीं, इस तरह से बना रहे हैं। तो ये क्या है, प्लेन फिगर है, तो ये हो जाता है हमारा ट्रू। तो इस तरह से इस एक्सरसाइज को हम सॉल्व करेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।